नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Adpro Tech में। दोस्तों, आज जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय share market all time high पे चल रहा है और अगर आप देखें तो पिछले आठ महीनों से बहुत सारी कंपनियां ऐसी हैं जो 80-90 परसेंट रिटर्न दे चुकी है। तो क्या इन कंपनियों के नंबर्स इतने अच्छे रहे हैं पिछले आठ महीनों में? तो फिर इतना शेयर मार्केट इतना ऑल टाइम हाई पर क्यों चल रहा है? क्योंकि लोगों को पता है कि अभी वैक्सीन आने वाली है और एक होप मार्केट में आ गई है। इसको लोगों ने नाम दिया होप रैली, एक होप रैली है। अब ऐसे समय में आपको कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए? अगर आप देखें तो पिछले दस महीनों से एफ आई ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है, जबकि हमारे डोमेस्टिक इन्वेस्टर ने उल्टा किया, उसको सेल किया है। तो एफ आई का जो इतना इनफ्लो है जिसके कारण share market all time high पर चल रहा है, तो क्या वो कब वो अपने पैसे निकालेंगे? एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो आप बोल नहीं सकते कि जो होप रैली चल रही है इस समय अगर आप किसी भी शेयर में पैसे डालेंगे तो आगे बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, कुछ बोल नहीं सकते। तो ऐसे समय में ज़रूरत है आपको ऐसे शेयर्स में पैसा लगाने की जो कि फंडामेंटली अच्छा हो, क्वालिटी अच्छा हो। अगर आप इस समय किसी एक्सपर्ट से पूछेंगे तो आपको लार्ज कैप के स्टॉक्स बता देंगे जो कि क्वालिटी वाइज अच्छा है, बोलेंगे उसमें लगाइए। तो ऐसे शेयर्स में आपको टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट तो आपको मिल जाएगा। लेकिन अभी मैंने देखा है कि पिछले कुछ महीनों में बहुत सारे न्यू डीमेट अकाउंट खुले हैं और बहुत सारे लोग अभी मार्केट में इंटर कर रहे हैं। तो क्या आप टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट के लिए पैसे इन्वेस्ट करना चाहेंगे? अगर आपको जो पुराने एक्सपर्ट हैं, जो कि कई बार ऐसा हुआ है कि हंड्रेड टाइम्स थाउजेंड टाइम तक पैसे कमा चुके हैं, अगर आप भी ऐसा कुछ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपको कुछ तो रिस्की स्टॉक्स में आपको पैसे लगाने पड़ेंगे। और जनरली मैंने देखा है कि जिनके एज थर्टी के बिलो होते हैं या फोर्टी के बिलो होते हैं, उनमें रिस्क कैपेसिटी ज़्यादा होता है और रिस्क लेना भी चाहिए। अगर आप दस अच्छे स्टॉक में पैसा लगा रहे हैं, एक दो पेनी स्टॉक भी होना चाहिए, लेकिन पेनी स्टॉक सभी में आंख बंद करके पैसा नहीं लगा सकते। आपको ये चूज करना होगा कि कौन सा पेनी स्टॉक है जिसमें कि आगे ग्रोथ हो सकता है। आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ। आज मैं जो स्टॉक बताने जा रहा हूँ वो वन रुपीज़ का स्टॉक है और पिछले कुछ दिनों से अपर सर्किट पे चल रही है। क्यों अपर सर्किट पे चल रही है, आगे क्यों ग्रोथ होगा मैं बताऊंगा, लेकिन उस स्टॉक का नाम बताने से पहले मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूं जेपी पावर का, जो कि आठ महीने पहले अगर आप उसका ग्राफ देखें तो आठ महीने पहले वो फोर्टी पैसा पे था और आज वो थ्री रुपीज़ नाइन्टी पैसा पे पहुंच गया है। मतलब फोर्टी पैसा से फोर रुपीज़ आठ महीने में टेन टाइम्स रिटर्न्स।
तो अगर आपको ऐसे ही कोई पेनी स्टॉक आपको चूज करना होगा, अगर आपको ज़्यादा रिटर्न चाहिए, आपको जल्द से पैसा डबल करना है, तो आप अच्छे स्टॉक्स में पैसे लगाइए, लेकिन एक दो रिस्की स्टॉक आपको आपको अपने पोर्टफोलियो में रखना होगा, आपको अगर बहुत बड़ा रिटर्न चाहिए तो। अब आज मैं एक ऐसे ही एक स्टॉक्स को चूज किया हूँ जो कि एक पेनी स्टॉक है, वन रुपीज़ का स्टॉक है, लेकिन उसमें ग्रोथ होने का चांस मुझे दिख रहा है। क्यों दिख रहा है, आइए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इस कंपनी का नाम क्या है। तो ये जो कंपनी है ये है सिटी नेटवर्क। एक कंपनी है एक सिटी नेटवर्क। सिटी नेटवर्क क्या करती है, ये टीवी का केबल कनेक्शन देती है। और अभी आप कहेंगे कि आजकल डीटीएच का ज़माना है, सारे लोग डीटीएच यूज़ कर रहे हैं। तो ये जो सिटी नेटवर्क है इसका प्रेजेंस अगर आप देखें टायर टू सिटी में, जैसा कि आपको मैं ग्राफ पे दिखा रहा हूँ, आप चार्ट में दिखा रहा हूँ कि इसका 800 प्लस लोकेशन में इसका नेटवर्क है। और अगर आप मेट्रो सिटी में देखेंगे तो डीटीएच ज़्यादा है, लेकिन अगर छोटे शहर में देखेंगे टायर टू सिटी में तो अभी भी इनका नेटवर्क बहुत ज़्यादा है। ये इसका इबिटा देखें, जैसा कि आप मैं यहाँ ग्राफ पे दिखा रहा हूँ कि पिछली क्वार्टर टू क्वार्टर अगर इसका इबिटा देखें तो इसका जो अर्निंग है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। लेकिन फिर आप कहेंगे कि अगर इसका इबिटा इंक्रीजिंग ऑर्डर में है तो फिर इसका प्राइस वन रुपीज़ क्यों है? इसलिए इसका प्राइस और भी नीचे था, फिफ्टी पैसा सिक्सटी पैसा था। तो इसका रीज़न ये है कि इस कंपनी के पास डेट बहुत ज़्यादा है, इन्होंने बहुत सारे बैंकों से कर्ज ले रखा है और जिसका रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है। जैसा कि आप यहाँ चार्ट में देख सकते हैं, HDFC bank से इन्होंने 199 करोड़ का डेट है जो कि 12.95% पे है, मतलब 13% पे है। IDBI में भी देखें तो 12.3% पे है। तो इस तरह से अगर देखें इसका टोटल डेट 912 करोड़ का है और इसका जो एवरेज रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 10 से 13% है। लेकिन मोस्ट ऑफ द मनी इनका चला जाता है बैंक का इंटरेस्ट पे करने में। तो अब आप कहेंगे कि अगर इस कंपनी के पास इतना बड़ा डेट है, 912 करोड़ का डेट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई है और जो इनका इनकम है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, लेकिन इतना नहीं है कि वो अपना डेट को क्लियर कर सकें, तो फिर इसके इसमें पैसा लगाना सेफ रहेगा क्या? तो मैंने इस स्टॉक को क्यों चुना है उसके पीछे रीज़न ये है कि इनका जो पहले समझ लेते हैं कि इसका जो इतना लोन है तो इस लोन के अगेंस्ट में इन्होंने कितना शेयर्स प्लेस करके रखा है बैंकों के पास। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि प्रमोटर्स के पास 32 करोड़ शेयर्स है, जिसमें 27 करोड़ प्लेस्ड है लोन के लिए। HDFC के पास 9 करोड़ इसका शेयर्स है, HDFC mutual fund के पास 3 करोड़ शेयर्स है। इसी तरह से जो बहुत सारे बैंक है या जहाँ से उन्होंने लोन ले रखा है, उनके पास इस कंपनी के शेयर पड़े हुए हैं। और रिसेंटली उन्होंने बैंकों ने अपना पैसा कम करने के लिए बहुत सारे शेयर्स उन्होंने डंप किया है मार्केट में, जिसके कारण इसका शेयर प्राइस नीचे आ गया। तो अब शेयर अभी फ्यूचर में भी वो अपने शेयर को सेल कर सकते हैं पैसे निकालने के लिए, तो इसके शेयर प्राइस और भी नीचे जा सकते हैं। लेकिन मैं क्यों कर रहा हूँ लगाने के लिए, इसका पीछे जो क्या रीज़न है वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। उससे पहले इसका थोड़ा कंपेरिजन देख लेते हैं दूसरे केबल से। तो जैसा कि मैं यहाँ कंपेरिजन टेबल दिखा रहा हूँ, हाथवे केबल का देखें तो इसका बुक वैल्यू है ट्वेंटी फोर रुपीज़ फोर्टी पैसा, लेकिन उसका मार्केट प्राइस है थर्टी फोर रुपीज़। अगर देन नेटवर्क का देखें तो बुक वैल्यू है फिफ्टी सिक्स रुपीज़ और इसका मार्केट प्राइस है सिक्सटी नाइन रुपीज़। अगर आप जी टी पी एल हाथवे का देखें तो sixty two rupee book value है और मार्केट प्राइस ऑलमोस्ट इसका डबल है वन ट्वेंटी एट रुपीज़। लेकिन सिटी नेटवर्क का देखें तो बुक वैल्यू इसके डेट के कारण निगेटिव में वन पॉइंट नाइन थ्री है, लेकिन इसका मार्केट वैल्यू है वन, मतलब ये अभी भी बहुत ही अंडर वैल्यूड स्टॉक है। बस प्रॉब्लम ये है इसका डेट और उसका हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो जैसा कि अभी मैंने जेपी पावर की बात कही थी कि 40 पैसा से 4 रुपीज़ के पास पहुंच गया, तो उसके पीछे रीज़न ये था कि उनका जो डेट था बैंकों के पास, तो बैंक ने अपने हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट को थोड़ा सा कम किया है, क्योंकि बैंकों को लगता है कि अगर इतना हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे अगर हम उनसे चार्ज करते हैं वो तो कंपनी बंद हो जाएगी, अगर कंपनी बंद हो जाएगी तो बैंकों का सारा पैसा डूब जाएगा। तो बैंक भी चाहती है कि कंपनी सर्वाइव करे और उनको वो हमारे डेट को पूरा करें। तो इसके लिए उन्होंने अपने जो रेट ऑफ इंटरेस्ट उसको रिस्ट्रक्चरिंग किया है, थर्टीन परसेंट से कम करके नाइन परसेंट टेन परसेंट कर दिया है। उसका फ़ायदा मिला जेपी पावर को और जेपी पावर के शेयर में एक अच्छा उछाल आया है। उसी तरह से जो सिटी नेटवर्क का जो डेट है, अभी जो करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन टू थर्टीन परसेंट है, तो बैंक अभी सोच रही है कि उस रेट ऑफ इंटरेस्ट को रीस्ट्रक्चरिंग किया जाए, थोड़ा कम किया जाए ताकि कंपनी सर्वाइव करे, क्योंकि कंपनी का ग्रोथ अच्छा है। आपको उसका ग्रोथ बताने के लिए एक और डेटा मैं दिखाता हूँ। तो मैं इसका एक डेटा दिखाता हूँ कि सिटी नेटवर्क के पास जो टायर टू टायर सिटी में इसका जो सब्सक्राइबर हैं वो टोटल 90 लाख के आसपास हैं, जिसमें से सिर्फ 4 लाख सब्सक्राइबर हैं जिनके पास एच डी सेटअप बॉक्स है। यानी कि अभी बहुत सारे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो कि धीरे धीरे एच डी में एच डी सब्सक्राइबर बनेंगे, तो इनका इनकम भी बढ़ेगा। और अगर इनका एबिटा देखें तो जिस हिसाब से ये, अगर इसका एबिटा देखें तो जिस तेज़ी से ये इंक्रीज़ हो रही है, क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ रही है, और इसका सब्सक्राइबर भी इंक्रीज हो रहा है, लोग एच डी में शिफ्ट कर रहे हैं, तो ऐसा मेरा अनुमान है कि फाइनेंशियल ईयर 21 तक इसका जो एक्सपेक्टेड एबिटा है वो 400 करोड़ क्रॉस कर जाएगी, जो कि अभी 80 करोड़ के आसपास है। तो 400 करोड़ कर, कर सकती है और रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर कम हो जाता है तो ये डेट को भी पूरा कर सकती है। तो ऐसे समय में इसका जो प्राइस है शेयर प्राइस है वो इंक्रीज होगा। जिस तरह से जेपी पावर का इंक्रीज हुआ बैंकों का रेट ऑफ इंटरेस्ट को रीस्ट्रक्चरिंग करने के बाद, उसी तरह से इसमें भी एक ग्रोथ आ सकता है। तो ये सब पॉजिटिव ट्रिगर्स है। नंबर वन कि इसका एच डी सब्सक्राइबर भी बहुत कम है, जबकि फोर लाख एच डी सब्सक्राइबर है आउट ऑफ नाइन्टी लाख सब्सक्राइबर में। तो जैसे जैसे इंक्रीज होंगे इनका इनकम बढ़ेगा। फिर ईबीटा इनका जिस तरह से क्वार्टर टू क्वार्टर इंक्रीज हो रहा है और रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है, जैसा कि अनुमान किया जा रहा है कि जो अभी प्रेजेंट में 9.5 से 13 परसेंट है, वो हो सकता है कि 9 से 9.5 परसेंट तक आ जाए। तो अगर ऐसा होता है तो एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा कंपनी को और ये एक पॉजिटिव ट्रिगर है। और ये भी हो सकता है कि जैसा कि सिटी नेटवर्क है वो एक्चुअली अभी जी ग्रुप का कंपनी है, तो हो सकता है कि बैंक इस कंपनी को, सिटी नेटवर्क को वो सेल कर दे किसी थर्ड पार्टी को, दूसरे कंपनी को सेल कर दे ताकि उनका डेट रिकवर हो सके। तो ऐसे केस में वो भी एक बहुत बड़ा पॉजिटिव पॉइंट होगा, पॉजिटिव ट्रिगर होगा। तो चलिए मैं अब आपको दिखाता हूँ इस कंपनी के साथ निगेटिव क्या हो सकता है। निगेटिव ये हो सकता है कि बैंक अपने डेट को रिकवर करने के लिए हो सकता है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट को कम ना करे, बल्कि एनसीएलटी में केस फाइल कर दे। ऐसे केस में जो जजमेंट आएगा हो सकता है कि कंपनी के फेवर में ना हो और जो शेयर होल्डर है, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है, उन्हें कुछ ना मिले। तो ऐसे ये एक बहुत बड़ा निगेटिव पॉइंट हो सकता है। दूसरा निगेटिव ये हो सकता है कि जो बैंकों के पास इसके शेयर्स हैं, म्यूचुअल फंड के पास जो इसके शेयर्स हैं, हो सकता है कि वो मार्केट में डंप कर दे। तो ये भी सोच सकती है कि जो भी थोड़ा बहुत पैसे निकल सकता है चलो उसे निकाल लें, तो सारे शेयर्स को मार्केट में डंप कर दे तो इसका प्राइस बहुत ही नीचे चला जाएगा, डेली लोअर सर्किट पर जा सकता है, डेली लोअर सर्किट पर जा सकता है। तो वो एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है। ऐसे केस में हो सकता है कि वन रुपीज़ का शेयर सिक्सटी फाइव पैसा पे चला जाए, फिफ्टी पैसा पे भी चला जाए, तो एक बहुत बड़ा रिस्क है इसमें। तो इसको ट्रेड कैसे करना है, तो दोस्तों मैं ये जो analysis कर रहा हूँ ये मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, ये मैं एजुकेशनल पर्पज़ से बना बता रहा हूँ आपको। ये जो मैंने analysis किया इस स्टॉक के बारे में, इसके पहले मैंने जेपी पावर analysis किया था और उसमें भी मैंने पैसे लगाए थे और अभी मैंने उसमें थोड़ा प्रॉफिट भी बुक किया है। और इसके बाद जो मैं अपने पोर्टफोलियो में एक रिस्की स्टॉक ऐड करने वाला हूँ तो उसके लिए मैंने चूज किया है सिटी नेटवर्क। लेकिन इसमें मैं क्या करने वाला हूँ कि एक तो बहुत ही कम पैसे मैं इसमें लगाऊंगा क्योंकि इसमें रिस्क बहुत है और हो सकता है जो मैं रीस्ट्रक्चरिंग की बात कर रहा हूँ, डेट का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होने की बात कर रहा हूँ, इसमें बहुत समय समय लग सकता है, तो एक लंबे समय तक इसे रखना पड़ सकता है। और दूसरा बात यह है कि हो सकता है कि अभी जैसा कि अपर सर्किट पे जा रहा है तो इस पर शायद खरीदने का मौका ना मिले, तो जैसा कि मुझे मेरा analysis है कि शायद वन रुपीज़ ट्वेंटी पैसा, वन रुपीज़ थर्टी पैसा तक जाने के बाद एक मौका मिल सकता है इसमें ख़रीदने का, या ये भी हो सकता है कि वन ट्वेंटी, वन थर्टी के बाद इसमें थोड़ा सा लोअर सर्किट कुछ दिन आए और भी नीचे इसे ख़रीदने का मौका मिल सकता है। तो लेकिन जब भी मैं इसमें पैसे इन्वेस्ट करूँगा तो बहुत ही छोटा अमाउंट करूँगा, जितना कि मैं रिस्क ले सकता हूँ, क्योंकि बहुत ही हाई रिस्क स्टॉक है। लेकिन गेन होगा तो बहुत ही हाई गेन होगा, क्योंकि जो मैं रीस्ट्रक्चरिंग की बात कर रहा हूँ और इसका प्रोसेस ऑलमोस्ट स्टार्ट हो चुका है, इसलिए इसका अभी इसमें लोग बाई करना स्टार्ट कर दिए हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का analysis. आप आगे बताइए अगर आप किस तरह का analysis चाहते हैं। तो अगर इस समय देखा जाए तो सारे शेयर के प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं, लेकिन वो एक होप रैली है। आपको संभल कर कंपनी का क्वालिटी देख कर पैसे इन्वेस्ट करना चाहिए। लेकिन अगर आप ज़्यादा रिटर्न चाहते हैं तो आपके अगर आप 10 स्टॉक ले रहे हैं तो एक स्टॉक हाई रिस्क का स्टॉक भी आप ले सकते हैं, जिसमें कि आपको डबल पैसे हो जाए, जल्दी से डबल पैसे हो जाए, या टेन टाइम्स हंड्रेड टाइम्स तक रिटर्न मिल सकता है। अगर आप पुराने कुछ एक्सपर्ट को देखेंगे जो कि बहुत बड़े प्लेयर बन चुके हैं, उन्होंने भी अपने पोर्टफोलियो में कभी ना कभी कुछ ऐसे छोटे स्टॉक को उन्होंने रखा है और उन्होंने बहुत बड़ी कमाई करके भी दिया है। तो दोस्तों आपको वीडियो मेरा कैसा लगा आप मुझे बताइएगा, और आप किस तरह का analysis और आगे चाहते हैं आप मुझे कमेंट में लिख के बताइए। अगर अच्छा लगे तो लोगों को शेयर कीजिए, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, जय हिंद।